कही एंट कही बाते शुरू करते हैं लेकर प्रभू का नाम आज मैं आपको दुनिया के पांच सबसे डरावने पूलों के बारे में बताने जा रहे हूं वैसे तो दुनिया में लाखों ब्रिजिस मौजूद हैं जो बेहत खुपसूरत हैं और कुछ ब्रिजिस बहुत खतरना पूलों पर चलना मौत को दावत देने के बराबर है तो चली जानते हैं इनी में से पांच सबसे डरावने पूलों के बारे में नमर फाइव यूबिन ब्रिज ये लकडियों का ब्रिज 1850 में बनाया गया था जो अब तक मौजूद है इसलिए से दुनिया का सबसे पुरान लकडियों का पुल कहा जाता है लकडियों और बास को पानी में खड़ा करके बनाया गया ये पुल पुराने होने के वजह से कई जगा से तूट फूट गया है ये ब्रिज 1.2 किलोमीटर लंबा है हर रोज इस ब्रिज से हजारों लोग उजरते हैं मैकोंग रिवर वायर ब्रिज मैकोंग रिवर के उपर बनाया गया ये ब्रिज सिरफ दो वायर से बना है रिवर के पास रहने वारे लोगों ने नदी को पार करने के लिए ये अज़ेब पुल बनाया था ये ब्रिज आम लोगों के इस्तिमाल में बहुत कम आते हैं और बह केंबू से बने पुल दिखाई देंगे इनकी बनावट देखकर अच्छे अच्छों की सर चक्रा जाते हैं इन पर चलना आम इंसान के लिए काफी मुश्किल हैं अगर इसे पार करने पर आपका पैर फिसल गया तो आप नदी में गिर सकते हैं और चोट लग सकती हैं वियतना प्रिज दो पहाडों को आपस में जोडता है ये ब्रिज 4048 फीट की उचाई पर है इतना उचा होने की वजह से यहां सर्दी के मौसम में तेज हवाय चलती हैं तेज हवा नीचे गहरी खाई और उस पर हर कदम हिलता ये पुल अच्छे अच्छों की जान निकालने के लिए काफी है और नम्मर वन पर है चाइना ग्लास ब्रिज चीन में बने इस ब्रिज की लंबाई 1400 फीट और चोड़ाई 20 फीट है 1180 फीट उचाई पर बना शीशे का ये पुल दुनिया बर में फेमस है शुरू में इस पुल पर कुछ ट्रैकिंग इफेट्स दाले गए थे में इन चाइना पर भरोसा नहीं करना चाहिए इसलिए भी ये पुल खतरनाक हो सकता है पहली बार इस पुल पर सफर करते किसी के भी होश उड़ जाते हैं इस ब्रिज पर चलते हुए अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको लगेगा कि आप हवा पर चल रहे हैं डरने व पर किया हो तो कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी कई अनकई बाते जानने के लिए देखते रहें मेरे साथ कई अनकई बाते लाइक शेर एंब सब्सक्राइब तो मैं चानल थैंक यू